डबल रोटी में छेद क्यों होते हैं? संसार के लगभग सभी देशों में डबल रोटी को एक प्रमुख खाद्य पदार्थ के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। अलग अलग देशों में डबल रोटी अलग अलग पदार्थों से बनाई जाती है। अधिकतर डबल रोटी गेहूं के आटे या मैदा से बनाई जाती है, किंतु कुछ स्थानों पर यह चावल, आलू, मटर, जौ आदि के आटे से भी बनाई जाती है। डबल रोटी बनाने की शुरुआत ईसा से लगभग 3000 वर्ष पूर्व मिस्र में हुई थी। खमीर का आविष्कार भी वहीं हुआ था। आजकल डबल रोटी के निर्माण में गेहूं से बनी मैदा को पानी के साथ गूंद लिया जाता है। इसमें थोड़ा सा खमीर मिला लिया जाता है। खमीर एक प्रकार का फफूंद फंगस होता है। मैदा की गर्मी और नमी के कारण ये बड़ी तेजी से बढ़ता है। इसके बने में कुछ गैस पैदा होती है और इसके बुलबुलों के कारण गूंदी हुई मैदा का आयतन भी बढ़ जाता है। जब इसे गर्म भट्टियों में सेंका जाता है और ये गैस के बुलबुले फूट फूट कर डबल रोटी में छोटे छोटे छेद पैदा कर देते हैं। इसी खमीर के कारण डबल रोटी में गंध और स्वाद पैदा हो जाता है। केक में भी छेद होते हैं, लेकिन ये छेद खमीर के कारण नहीं, बेकिंग सोडा की वजह से होते हैं। केक में टार्टरिक एसिड और सोडियम बाइकार्बोनेट का मिश्रण मिलाते हैं, जिसे बेकिंग सोडा कहा जाता है। जब इन दोनों को मिलाकर आटे के साथ गीला करके पकाया जाता है तो CO2 gas निकलती है। इसी गैस के बुलबुलों के फूटने से केक में छोटे छोटे छेद हो जाते हैं।